हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? मैं Gulfam and welcome back to my channel. तो यार आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अपने इस कीबोर्ड Casio CTK 2550 में हम कॉर्ड्स के अलग अलग इनपुट मोड्स कैसे सेलेक्ट कर सकते हैं ना। तो यार आप मेरी पिछली वीडियोस देख के ये तो समझ गए ही होंगे कि इस कीबोर्ड में कॉर्ड्स हम लोग कैसे बजाते हैं, क्योंकि इससे पहले कई वीडियोज़ में हम लोगों ने कॉर्ड्स के ऊपर बात किया और हम लोगों ने ये डिस्कस किया कि ये वाली बटन जो यहाँ पर दिखती है जिसके ऊपर कॉर्ड्स या एकॉम्प लिखा होता है, ये वाला बटन एक बार दबाने से हमारे कीबोर्ड का लेफ्ट से पहला ऑक्टेव जो होता है कीबोर्ड मोड में चला जाता है और उसको अकॉम्पेनीमेंट कीबोर्ड बोला जाता है ना। यानी ये वाली बटन एक बार जब हम दबा देंगे तो स्क्रीन पे एकॉम्प लिख के आ जाएगा, ए डबल सी एक स्क्वायर ब्रैकेट में, रेक्टेंगुलर ब्रैकेट में। उसके बाद लेफ्ट से कोई भी की दबाएंगे तो टोन अलग निकलेगा। लेकिन हम लोग इस कॉर्ड्स को और डिफरेंट डिफरेंट यानी अलग अलग कैसे मोड में चेंज कर सकते हैं ना, तो उसको करने के लिए ये वाला जो कॉर्ड बटन है इसी को कंटिन्यू प्रेस करना पड़ता है ना। इसी को देखिए मैं कंटिन्यू अगर प्रेस किया रहा हूँ स्क्रीन पे क्या लिख के आ रहा है, देखिए सबसे पहला आ गया एफ वन कोड ना। तो ऐसे ऐसे हम लोगों को पांच अलग अलग मोड्स इस कीबोर्ड में मिलते हैं। तो, तो उन मोड्स को एक्सेस करने के लिए जब स्क्रीन पे कॉर्ड्स बटन कंटिन्यू दबाने के बाद ऐसा ही एफ वन दिखने लगे तो यहाँ से प्लस की अगर दबाएंगे तो देखिए एफ टू आ गया दूसरा वाला, एफ थ्री आ गया तीसरा, ये चौथा है, ये पांचवा है। तो पांच अलग अलग मोड्स हमको मिलते हैं। अब इसके बाद प्लस दबाएं तो कुछ नहीं आएगा ना। अब ये जो शॉर्ट फॉर्म में लिखा है मैं जल्दी से बता देता हूँ इसका फुल फॉर्म क्या होता है। जैसे जो सबसे पहला एफ वन है इसका मतलब होता है फिंगर्ड वन ना, और एफ टू का मतलब होता है फिंगर्ड टू, एफ थ्री का मतलब होता है फिंगर्ड थ्री, और चौथे वाले सी सी का जो मतलब होता है, जो चौथा वाला था एक बार फिर से देख लीजिए, वन टू थ्री फोर, जो चौथा देखिए सी सी कॉर्ड लिखा है, इसका मतलब होता है कैसियो कॉर्ड ना। इसके बाद जो अगला वाला है एफ आर सी, इसका फुल फॉर्म है फुल रेंज कॉर्ड। तो आपको पांचों कॉर्ड्स के फुल फॉर्म या कंप्लीट मतलब पता चल गया होगा ना। जैसे पांचवें नंबर पे जो दिखता है एफ आर सी ये क्या है, फुल रेंज कॉर्ड। इसके पहले जो सी सी है कैसियो कॉर्ड, इसके पीछे जो F one F two F three है वो सब fingered one, fingered two, fingered three chords है ना। तो यार कुल मिला के हमको इस कीबोर्ड में यही पांच ऑप्शन यानी पांच different input modes of chords मिलते हैं, जिसको हम लोग बदल बदल के अपने कीबोर्ड के लेफ्ट साइड से कॉर्ड्स बजा सकते हैं ना, अलग अलग पांच तरीके से। अब यार इस different modes of chord input के बारे में अगर आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, इसकी थ्योरी देखना चाहते हैं, तो यूजर मैनुअल गाइड के E N seventeen page number पे आप जाके राइट वाले पेज पे यानी E N seventeen page number पूरा उसी के लिए है, उस पर आप चेक कर सकते हैं कि सारी बातें क्या लिखी हुई है ना। वहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें डिटेल में मिल जाएगा। और बाकी अलग अलग कीबोर्ड में अलग अलग नंबर ऑफ इनपुट मोड मिलते हैं, लेकिन हमारे इस कीबोर्ड Casio CTK 2550 में हमको बस ये पांच मोड मिलता है, जिसको हम लोग इस वाली बटन से कंटिन्यू प्रेस करके एक्सेस कर सकते हैं। अब चलिए एक बार जल्दी से देख लेते हैं कि F one, F two, F three और चौथे और पांचवें नंबर में क्या चेंजेस होते हैं कीबोर्ड में ना। तो जैसे अगर इसको दबा के चेक कर ले अभी कौन सा सेट है, देखिए एफ थ्री सेट है, इसको हम लोग एफ वन पे कर लेते हैं। तो एफ वन पे अगर लेफ्ट साइड की कोई भी की प्रेस करते हैं तो देखिए क्या बचता है।
तो F1 पे कुछ इस प्रकार का कोड्स बजता है, ऐसे ही F2 और F3 पे भी सिमिलरली बजता है, लेकिन कुछ ना कुछ डिफरेंस सब में होता है। अब यार जब कोई भी कॉर्ड्स बजाते रहेंगे तो एक बार एक उंगली या दो तीन उंगली से जब एक कॉर्ड्स पकड़ लेंगे, जैसे सी मेजर पकड़ लिए या कोई भी कॉर्ड्स पकड़ लिए, तो उस वक्त ऐसा हो सकता है कि जब एक बार आप प्रेस किए हो तो उसी वक्त अगर दूसरी की दबाएंगे ना तो कुछ भी साउंड नहीं आएगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ये सारी चीज़ें प्री डिफाइंड है कि किस सेट में कौन सा की पकड़ना है जिससे आवाज़ आएगा। अगर उसी को आप पकड़ेंगे, उसी को बजाएंगे तभी कोई साउंड निकलेगा, नहीं तो कुछ भी नहीं निकलेगा ना। अब किस कॉर्ड में कौन सी की पकड़ा जाता है, कौन सी की बजाना चाहिए, कौन सा की दबाने से आवाज़ निकलता है, इस पर आपको डिटेल जानने के लिए अपने user manual A seven page number को रिफर करना चाहिए ना। वहाँ पर ये सारी चीज़ें डिटेल में दी गई हैं। जैसा मैं अगर आपको दिखाऊं तो यहाँ देखिए लेफ्ट पेज में ये सारा चीज़ मेंशनड है ए सेवन पेज नंबर पे ना। यहाँ देखिए सी में कौन कौन सा की काम करता है, सी माइनर में कौन कौन सा काम करता है, इसमें देखिए सारे कॉर्ड्स मेंशनड है ना कि किस की के साथ कौन सा की पकड़ेंगे तब उसमें से आवाज़ निकलेगा, तब बजेगा ना। तो इसमें सारी डिटेलिंग दी हुई है। आप ई एम सेवनटीन और ए सेवन पेज नंबर को रिफर करके इस कीबोर्ड के डिफरेंट डिफरेंट मोड्स को अच्छे से समझ सकते हैं ना। और बाकी मोड्स को कैसे चेंज किया जाता है वो शायद आप सीख ही गए होंगे। इस वीडियो में मेन हमको यही सीखना था कि अपने इस कीबोर्ड Casio CTK 2550 में हम लोग कॉर्ड्स के डिफरेंट डिफरेंट मोड को कैसे एक्सेस कर सकते हैं ना। सो आई होप कि आपको ये सारी बातें समझ में आई हों।